Xiaomi Redmi Note 13 और Xiaomi Redmi Note 13 Pro दोस्तों फाइनली दोनों के बीच में यहाँ पर कंपेयर करने जा रहा हूँ। दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट है, कौन सा स्मार्टफोन आपको लेना चाहिए। यार देखो, दोनों स्मार्टफोन के अगर प्राइस के बारे में हम यहाँ पर बात करते हैं तो redmi note 13 आप लोगों को लगभग अठारह हजार में देखने को मिल जाता है और redmi note 13 Pro आप लोगों को लगभग छब्बीस हजार में देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आठ हजार का डिफरेंस हमें देखने को मिल जाता है। तो क्या आठ हजार ज्यादा देके हम redmi note 13 Pro को खरीदे या फिर आठ हजार बचा के redmi note 13 को खरीदे? बहुत ही ज्यादा यहाँ पर कंफ्यूजन है। इसीलिए दोनों के बीच में दोस्तों यहाँ पर मैं फुल्ली कंपेयर करने जा रहा हूं ताकि आपको यार एग्जैक्ट पता चले दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन कौन से डिपार्टमेंट में बेस्ट है। और तो और यहाँ पर मैं अपना ओपिनियन भी शेयर करूंगा दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आपको लेना चाहिए। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के डिजाइन के बारे में। तो दोनों ही स्मार्टफोन में हमें अच्छा खासा डिजाइन देखने को मिल जाता है, लगभग सेम ही डिजाइन हमें देखने को मिलता है। redmi note 13 में आप लोगों को जो है प्लास्टिक बैग देखने को मिलता है, redmi note 13 Pro में आप लोगों को ग्लास बैग देखने को मिलता है। डायमेंशन के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो है लगभग दोनों स्मार्टफोन में हमें सेम डायमेंशन देखने को मिल जाता है। थोड़ा बहुत डिफरेंस है दोनों स्मार्टफोन का, अगर हाथ में लेते हैं तो समझना मुश्किल है कौन सा स्मार्टफोन छोटा है कौन सा स्मार्टफोन बड़ा है। और दोनों ही स्मार्टफोन में आप लोगों को आईपी रेटिंग और साथ ही साथ डस्ट प्रूफ देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन में IP54 का रेटिंग देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर डिजाइन के मामले में यार दोनों ही स्मार्टफोन अच्छा है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के डिस्प्ले की तरफ। तो यहाँ पर जो है दोनों ही स्मार्टफोन में हमें अच्छा खासा डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। redmi note 13 में आप लोगों को 6.67 इंच का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है, 395 ppi pixel density देखने को मिल जाता है, 1000 निट्स ब्राइटनेस देखने को मिल जाता है। redmi note 13 Pro के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो है 6.67 इंच का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है, 446 ppi pixel density देखने को मिल जाता है, 1800 निट्स ब्राइटनेस देखने को मिल जाता है। और साथ में यहाँ पर redmi note 13 में आप लोगों को जो है साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है और redmi note 13 Pro में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर redmi note 13 में आप लोगों को HDR support देखने को नहीं मिलता है और redmi note 13 Pro में आप लोगों को जो है HDR10 plus का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और दोनों ही स्मार्टफोन में दोस्तों आप लोगों को जो है यहाँ पर स्क्रीन प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है। redmi note 13 में आप लोगों को जो है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है और redmi note 13 Pro में आप लोगों को कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास वेक्टस का यहाँ पर प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है। आगे बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर दोनों ही स्मार्टफोन के परफॉर्मेंस के बारे में। तो यहाँ पर जो है दोनों ही स्मार्टफोन में हमें अच्छा खासा चिपसेट यहाँ पर देखने को मिल जाता है। redmi note 13 में आप लोगों को जो है MediaTek Dimensity 6080 socket देखने को मिल जाता है, UFS 2.2 storage देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर आप लोगों को जो है LPDDR4X RAM देखने को मिल जाता है। redmi note 13 Pro में आप लोगों को Qualcomm Snapdragon 7s Gen 2 socket देखने को मिल जाता है, UFS 2.2 storage देखने को मिल जाता है, साथ ही साथ LPDDR4X RAM देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो है redmi note 13 में आप लोगों को एक्सपेंडेबल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, अप टू 1 TB तक यहाँ पर SD card आप लगा सकते हैं। और redmi note 13 Pro में आप लोगों को एक्सपेंडेबल का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। और यहाँ पर नो डाउट दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन में हमें अच्छा चिपसेट देखने को मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर redmi note 13 Pro में हमें जो है थोड़ा सा ज्यादा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है। और दोनों ही स्मार्टफोन में यहाँ पर अप टू आठ जीबी तक वर्चुअल रैम देखने को मिल जाता है।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों सॉफ्टवेयर की तरफ। तो यहाँ पर जो है दोनों ही स्मार्टफोन में हमें सॉफ्टवेयर के मामले में लगभग सेम देखने को मिल जाता है। दोनों ही smartphone out of the box Android version 13 के साथ आता है, साथ में यहाँ पर एम आई यू आई 14 देखने को मिल जाता है। और दोनों ही स्मार्टफोन यहाँ पर जो है तीन साल का सॉफ्टवेयर अपडेट और साथ ही साथ यहाँ पर जो है चार साल का सिक्योरिटी अपडेट का प्रोमिस करता है। और दोनों ही स्मार्टफोन में हमें जो है यहाँ पर ब्लोटवेयर वगैरह देखने को मिल जाता है, प्री इंस्टॉल्ड ऐप वगैरह, गेम वगैरह हमें देखने को मिल जाता है। लेकिन यार वो सारे ऐप को आप अनइंस्टॉल यहाँ पर कर सकते हैं, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के बैटरी डिपार्टमेंट के बारे में। तो यहाँ पर जो है बैटरी के मामले में दोनों ही स्मार्टफोन में हमें यहाँ पर डिफरेंस तो देखने को मिलता है। redmi note 13 में यहाँ पर आप लोगों को जो है पाँच हजार एम एच का बैटरी देखने को मिल जाता है, 33 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और redmi note 13 pro में आप लोगों को पाँच हजार एक सौ एम एच का बैटरी देखने को मिल जाता है, 67 वाट का फास्ट चार्जिंग यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर redmi note 13 pro में आप लोगों को जो है 100 एम एच का ज्यादा बैटरी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है, लेकिन बैटरी बैकअप में बहुत ज्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो है चार्जिंग के मामले में बहुत ज्यादा हमें डिफरेंस देखने को मिल जाएगा दोनों स्मार्टफोन के बीच में। तो यहाँ पर redmi note 13 pro को आप अगर चार्ज करते हैं तो फुल चार्ज होने में लगभग आधा घंटा लगेगा और redmi note 13 को फुल चार्ज होने में यहाँ पर जो है लगभग एक घंटा तो लग ही जाएगा। आगे बात करते हैं दोस्तों दोनों स्मार्टफोन के कनेक्टिविटी के बारे में। तो यहाँ पर जो है दोनों स्मार्टफोन में हमें जो है अच्छा खासा कनेक्टिविटी देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन में यहाँ पर जो है डुअल सिम सपोर्ट देखने को मिल जाता है, नैनो प्लस नैनो। दोनों ही स्मार्टफोन में यहाँ पर जो है फाइव जी सपोर्ट हमें देखने को मिल जाता है और दोनों में दोस्तों अलग अलग यहाँ पर फाइव जी बैंड देखने को मिल जाता है। redmi note 13 pro में हमें ज्यादा यहाँ पर फाइव जी बैंड देखने को मिलता है। और दोस्तों यहाँ पर redmi note 13 में हमें यहाँ पर जो है वाईफाई 5 देखने को मिल जाता है, ब्लूटूथ वर्जन 5.3 देखने को मिल जाता है और एनएफसी सपोर्ट यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। और redmi note 13 pro में वाईफाई 5 देखने को मिल जाता है, ब्लूटूथ वर्जन 5.2 देखने को मिल जाता है और यहाँ पर भी एनएफसी सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पर कनेक्टिविटी के मामले में यार दोनों ही स्मार्टफोन अच्छा है, लेकिन यहाँ पर redmi note 13 pro में आप लोगों को जो है ज्यादा फाइव जी बैंड देखने को मिल जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के मल्टीमीडिया के बारे में। तो यहाँ पर जो है दोनों स्मार्टफोन में हमें अच्छा खासा मल्टीमीडिया सपोर्ट देखने को मिल जाता है। redmi note 13 में यहाँ पर मोनो स्पीकर देखने को मिलता है, लेकिन redmi note 13 pro में हमें स्टीरियो स्पीकर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर दोनों ही स्मार्टफोन में हमें लाउड स्पीकर देखने को मिल जाता है। दोनों में जो यहाँ पर डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और दोनों ही स्मार्टफोन में यहाँ पर 3.5 एम एम जैक देखने को मिल जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के कैमरे के बारे में। तो यहाँ पर जो है कैमरे के मामले में दोनों में बहुत ज्यादा हमें डिफरेंस देखने को मिल जाता है। redmi note 13 में हमें जो है एक सौ आठ M P wide angle primary sensor देखने को मिल जाता है, आठ M P ultra wide angle sensor देखने को मिल जाता है और दो एमपी माइक्रो सेंसर देखने को मिल जाता है। redmi note 13 pro में दो सौ M P wide angle primary sensor देखने को मिल जाता है, आठ M P ultra wide angle sensor देखने को मिल जाता है, दो एमपी माइक्रो सेंसर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर दोनों ही स्मार्टफोन में हमें जो है ओआईएस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और दोनों ही स्मार्टफोन से जो है आप लोग अच्छा खासा फोटोज वगैरह वीडियोस वगैरह क्लिक कर सकते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं redmi note 13 pro थोड़ा सा बेटर क्वालिटी में फोटोज वीडियोस क्लिक करके आप लोगों को दे देगा। और यहाँ पर दोनों ही स्मार्टफोन के रियर कैमरा से वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो यहाँ पर जो है redmi note 13 में आप लोग जो है फुल एच डी थर्टी एफपीएस पर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, लेकिन redmi note 13 pro में आप लोग जो है फोर के थर्टी एफपीएस पर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। और यहाँ पर फ्रंट कैमरे के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो है दोनों ही स्मार्टफोन में हमें सिक्सटीन एमपी का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है और दोनों ही स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरे से आप लोग जो है अच्छा खासा सेल्फी वगैरह ले सकते हैं और दोनों ही स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरे से फुल एच डी थर्टी एफपीएस तक वीडियो वगैरह यहाँ पर रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पर कैमरे के मामले में दोनों में से जो है redmi note 13 pro best निकल कर आता है। और यहाँ पर सिक्योरिटी के नाम पर redmi note 13 में हमें जो है साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है और redmi note 13 Pro में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। और दोनों में यहाँ पर जो है एआई फेस अनलॉक का फीचर देखने को मिल जाता है। यही कुछ डिफरेंस दोस्तों दोनों स्मार्टफोन के बीच में हमें देखने को मिल जाता है। आप बात करते हैं दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन अच्छा है, कौन सा स्मार्टफोन आपको लेना चाहिए। वैसे आपको यह जो टेबल है यह देखकर समझ में आ ही गया होगा दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन कौन सा डिपार्टमेंट में बेस्ट है। यहाँ पर लगभग हर डिपार्टमेंट में जो है redmi note 13 pro best निकल कर आता है, लेकिन इसके लिए जो है आप लोगों को 8000 ज्यादा देना पड़ता है। बट 8000 ज्यादा देना मेरे अकॉर्डिंगली सही है, वर्थ it है, क्योंकि यहाँ पर हमें डिस्प्ले अच्छा देखने को मिल जाता है, परफॉर्मेंस अच्छा देखने को मिल जाता है, बैटरी यहाँ पर अच्छा दिया हुआ है, मतलब 67 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है, कनेक्टिविटी में भी अच्छा है, मल्टीमीडिया में भी अच्छा है और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर कैमरा में भी अच्छा है। यहाँ पर दोस्तों लगभग हर डिपार्टमेंट में redmi note 13 pro best निकल कर आता है। तो ऑब्वियसली यहाँ पर मैं redmi note 13 pro को ही यहाँ पर सजेस्ट करूंगा, लेकिन यहाँ पर 8000 ज्यादा हमें देना पड़ेगा। फिर भी यार यहाँ पर मेरे अकॉर्डिंगली 8000 ज्यादा देखिए redmi note 13 Pro को खरीदना सही रहेगा, क्योंकि यहाँ पर लगभग हर डिपार्टमेंट में redmi note 13 pro best देखने को मिलता है। तो मेरे अकॉर्डिंगली redmi note 13 Pro को ही लेना सही रहेगा। बाकी आप अपने हिसाब से देख लेना आपके लिए कौन सा स्मार्टफोन सही है, आपके बजट के हिसाब से भी देख लेना दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन कौन सा डिपार्टमेंट में बेस्ट है, यहाँ पर से आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा। मेरे अकॉर्डिंगली यहाँ पर जो है redmi note 13 Pro को लेना सही रहेगा। बाकी आप अपने हिसाब से देख लो दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन अच्छा लगता है। और वीडियो आपको अच्छा लगा तो डेफिनेटली यार एक लाइक कर देना, चैनल पर पहले बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। और redmi note 13 Pro के साथ मैंने जो है redmi note 13 Pro Plus का भी कंपेयर किया है, आप लोग जो है यहाँ पर से वो वीडियो को देख सकते हैं। बाकी मैं आपसे जो है वहीं पर मिलूंगा।